TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Opposition तारकीन वतन से मुतालिक तबसरों पर सियासत कर रही है। ओंटेरियो के प्रीमियर का कहना है कि अपोजिशन तारकीन वतन के मामले पर खेल न खेले। सूबे की रीढ़ की हड्डी बहुत मेहनती तारकीन वतन है। कनाडा में कोरोना वायरस और अखराजात में इजाफे से लोगों का मयार ज़िंदगी मुतासर। सर्वे के मुताबिक तैंतालीस फ़ीसद कनेडियन के कर्ज़ों में इजाफा हुआ। बहुत से कनेडियन को उम्मीद की कोई किरण दिखाई नहीं दे रही। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी। मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख नब्बे हज़ार दो सौ अट्ठावन तक जा पहुँची। ब्रिटिश कोलंबिया में अंदरूनी और बैरूनी इज्तिमाआत पर आयद पाबंदियाँ ख़त्म कर दी गईं। आलमी कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान के मुंजमद असासों की बहाली पर इत्तफाक। अफगान वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अफगानिस्तान के मुंजमद असासे अफगान अवाम के हैं। इस मामले को सियासी हालात से नहीं जोड़ा जाए। ट्रंप का बड़ी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की टक्कर की ऐप बनाने का ऐलान। साबिक अमरीकी सदर का कहना है कि बड़ी टेक कंपनियों का मुकाबला करने के लिए पुरजोश हूँ। जल्द ही ट्रुथ सोशल पर अपने ख्यालात का इजहार करूँगा। बरतानिया में कोरोना की मोहलिक किस्म ज़ोर पकड़ने लगी। 24 घंटों में चवालीस हज़ार केसेस रिपोर्ट। रूसी सदर का मुल्क भर में एक हफ्ते की छुट्टियों का हुक्म। दुनिया भर में कोरोना केसेस की तादाद 24 करोड़ उनतीस लाख तक जा पहुँची। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
Welcome back. Canadian सूबे ओंटेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने कहा है कि अपोजिशन तारकीन वतन के बारे में उनके तबसरों पर सियासत कर रही है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने कहा कि उनका ख्याल है कि ओपोजिशन तारकीन वतन के बारे में उनके तबसरों पर सियासत कर रही है। तारकीन वतन के बारे में तबसरे उस वक्त किए गए जब फोर्ड मजदूरों की कमी के बारे में सहाफ़ियों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमें दुनिया भर के लोगों की अशद ज़रूरत है। प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि ओपोजिशन सियासत खेल रही है। उन्होंने वजाहत की कि वो सिर्फ मेहनती लोगों को ऑन्टेरियो में देखना चाहते हैं। फोर्ड ने कहा कि आप यहाँ दूसरे कैनेडियन की तरह हैं, आप काम करें। अगर आपको लगता है कि आप यहाँ सिर्फ बैठने के लिए आ रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा, कहीं और चले जाएं। तबसरे के कुछ देर बाद तीनों अपोजिशन जमातों ने बात की और फोर्ड से रिमार्क्स के लिए माफ़ी मांगने का मुतालबा किया। ब्रैम्पटन ईस्ट के एमपीपी गुरधन सिंह ने पार्लियामेंट के इजलास के दौरान फोर्ड से पूछा था कि क्या वो इन तबसरों के लिए माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं जो नए कैनेडियंस के बारे में नस्ल परस्ताना नज़रियात पर मबनी है।
सिंह ने कहा कि ये तबसरे तकलीफ़ दह और गलत थे। फोर्ड ने जवाब दिया, सियासत खेलना छोड़ दो, आप जानते हैं कि इस सूबे की रीढ़ की हड्डी बहुत मेहनती तारकीन वतन है।
कनाडा में अखराजात में इजाफा और कोविड का इजाफी बोझ कनेडियंस को मज़ीद कर्ज़ों में धंसा रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में अखराजात में इजाफा और कोविड का इजाफी बोझ कैनेडियंस को मज़ीद कर्ज़ों में धंसा रहा है। एक नए सर्वे के मुताबिक 2021 के बीडीओ अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स से पता चलता है कि बहुत से कैनेडियंस का मयार ज़िंदगी मज़ीद कम हो रहा है, जिसकी वजह बढ़ते हुए कर्ज़े और वबा का फैलाव है। इंग्स रेड ग्रुप की जानिब से B D O debit solutions के इश्तराक से किए गए सर्वे से पता चलता है कि तैंतालीस फ़ीसद कैनेडियंस ने वबा की वजह से अपने मौजूदा कर्ज़ों में इजाफा किया, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में चार फ़ीसद ज़ायद हैं। सर्वे में बताया गया कि छब्बीस फ़ीसद कैनेडियंस ने कम अज़ कम एक नई किस्म का कर्ज़ लिया है। सबसे आम क्रेडिट कार्ड का कर्ज़ है और उनमें से सत्तर फ़ीसद कैनेडियंस ने कहा है कि नए कर्ज़ ने उनके मयार ज़िंदगी को मज़ीद ख़राब कर दिया है। B D O affordability index के मुताबिक इस ग्रुप के सिर्फ इक्यावन फ़ीसद ने कहा कि वो अपने मयार ज़िंदगी को वबा से पहले की सतह पर बहाल कर सकेंगे। B D O debit solutions practice की कौमी रहनुमा नैन्सी स्निडन ने एक प्रेस रिलीज़ में कहा है कि बहुत से कैनेडियन को उम्मीद की कोई किरण दिखाई नहीं दे रही, जो तशवीश का बाइस है। सर्वे में बताया गया है कि ज़रूरी अशिया पर अखराजात में इजाफा, मुलाजमतों में कमी और कम आमदनी भी गुज़िश्ता साल के मुकाबले में कैनेडियन की बचत पर ज़्यादा असरअंदाज हो रही है।
कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में अंदरूनी और बैरूनी इज्तिमाआत पर आयद पाबंदियाँ ख़त्म की जा रही हैं, क्योंकि उनमें शिरकत करने वाले लोगों के लिए दो खुराकों की वैक्सीन की शर्त पूरी होना शुरू हो गई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीज़ों की मजमूई तादाद सोलह लाख नब्बे हज़ार दो सौ अट्ठावन तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें अट्ठाईस हज़ार छः सौ चवालीस हो गईं। मुल्क भर में सोलह लाख इकतीस हज़ार आठ सौ सोलह से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद पाँच लाख पचानवे हज़ार आठ सौ सड़सठ तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार आठ सौ तेईस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख बीस हज़ार नौ सौ उनतीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार चार सौ पचपन तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है।
सूबे में तीन लाख सत्रह हज़ार सात सौ पचास अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार छः अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ चौंतीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार बानवे है। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में अंदरूनी और बैरूनी इज्तिमात पर आयद पाबंदियाँ ख़त्म की जा रही हैं, क्योंकि इनमें शिरकत करने वाले लोगों के लिए दो खुराकों की वैक्सीन की शर्त पूरी होना शुरू हो गई है। सूबाई health officer doctor Bonnie Henry ने मंगल को बराह रास्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान ऐलान किया कि इस हुक्मनामे में पहले इंडोर मुनज़्ज़म इज्तिमात की गुंजाइश की हद पचास फ़ीसद तक महदूद कर दी गई थी, लेकिन पीर तक इन तकरीबात को इन जगहों पर सौ फ़ीसद सलाहियत पर काम करने की इजाज़त दी जाएगी, जहाँ बी सी वैक्सीन कार्ड नाफिज़ अमल हैं।
अफगान वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि साबिक हुक्मरानों को ज़बरदस्ती इक़्तिदार से नहीं हटाया, साबिक हुक्मरान ख़ुद मुल्क छोड़कर फ़रार हुए हैं। हमारी हुकूमत में इस्लाहात जारी हैं। साबिक हुकूमत के पाँच लाख मुलाजमीन अब भी काम जारी रखे हुए हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफगान वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी ने कहा है कि रूस में होने वाली आलमी कॉन्फ्रेंस में अफ़गानिस्तान के मुंजमद असासों की बहाली पर इत्तफ़ाक़ हुआ है। मास्को में होने वाली कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद अफगान वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि शरीक ममालिक ने अमरीका पर मुंजमद फ़ंड्स बहाल करने पर जोर दिया है। रूसी मेज़बानी में जिन ममालिक ने हिमायत की काबिल तारीफ़ है। अमीर खान मुत्तकी ने कहा कि तमाम शुरका ने अफ़गानिस्तान के मुंजमद असासे बहाल करने पर इत्तफ़ाक़ किया। अफ़गानिस्तान के मुंजमद असासे अफ़गान अवाम के हैं। इस मामले को सियासी हालात से ना जोड़ा जाए। शुरका ने इत्तफ़ाक़ किया है कि तालिबान हुकूमत से राब्ते में रहा जाए। उन्होंने कहा कि साबिक हुक्मरानों को ज़बरदस्ती इक़्तिदार से नहीं हटाया। साबिक हुक्मरान खुद मुल्क छोड़कर फ़रार हुए हैं। हमारी हुकूमत में इस्लाहात जारी हैं। साबिक हुकूमत के पाँच लाख मुलाजमीन अब भी काम जारी रखे हुए हैं। रूस ने अफ़गानिस्तान में इस्तेहकाम के लिए तालिबान के इकदामात को तस्लीम किया है, ताहम इस बात पर तशवीश का इजहार किया है कि अफ़गान सरज़मीन पर दीगर दहशतगर्द तंजीमें ख़ित्ते के इस्तेहकाम के लिए ख़तरा बन सकती हैं। रूसी वज़ीर ख़ारजा ने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो इंसानी बहरान और मज़ीद मुहाजिरीन की हिजरत को रोकने के लिए काबुल को मौसर इमदाद फ़राहम करे। ये मुज़ाकरात रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के गुज़िश्ता हफ्ते ख़बरदार करने के बाद हो रहे हैं। रूसी सदर ने ख़बरदार किया था कि दाइश के जंगजू अफ़गानिस्तान में जमा हो रहे हैं ताकि रूस के साथ साबका सोवियत जमहूरिया में इख्तलाफ फैलाया जा सके।
साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी ज़ाती ऐप ट्रुथ सोशल लॉन्च करने का ऐलान कर दिया। ट्रंप का कहना है कि बड़ी टेक कंपनीज का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी ज़ाती ऐप ट्रुथ सोशल लॉन्च करने का ऐलान कर दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साबिक अमरीकी सदर ने Twitter और Facebook की जानिब से खुद पर लगने वाली पाबंदियों के बाद यह ऐलान किया है। ट्रंप की जानिब से बनाई जाने वाली app Trump media and technology group और खुसूसी तौर पर हासिल की गई एस पी ए सी नामी फर्म के इंजमाम से कायम होने वाली एक नई कंपनी के ज़रिए बनाई जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने तहरीरी बयान में कहा कि हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां तालिबान तो Twitter पर मौजूद हैं, लेकिन आपके पसंदीदा अमरीकी सदर को खामोश करा दिया गया है, जो नाकाबिल कबूल है। साबिक सदर का कहना था कि मैं जल्द ही ट्रुथ सोशल पर अपने ख्यालात का इजहार करने और बड़ी टेक कंपनियों का मुकाबला करने के लिए पुरजोश हूँ।
बरतानिया में फैलने वाली नई किस्म को माहिरीन ने delta variant A Y four point two का नाम दिया है और बताया है कि इसने भी ज़ोर पकड़ना शुरू कर दिया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
बरतानिया में कोरोना की एक और नई ख़तरनाक किस्म तेज़ी से फैलना शुरू हो गई है। बरतानिया में फैलने वाली नई किस्म को माहिरीन ने delta variant A Y four point two का नाम दिया और बताया कि इसने भी ज़ोर पकड़ना शुरू कर दिया है। तिबी माहिरीन के मुताबिक गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोरोना की तग़य्युर शुदा किस्म के चवालीस हज़ार से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि दो सौ तेईस मरीज़ हलाक भी हुए। तिबी माहिरीन ने इस किस्म को गुज़िश्ता अक़साम से ख़तरनाक करार देते हुए नए वायरस की निगरानी शुरू कर दी और शहरियों को मुतनब्बह किया है कि वो समाजी फासले, फेस मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं। रिपोर्ट के मुताबिक नीदरलैंड्स में रवां हफ्ते मोहलिक कोरोना वायरस के नए केसेस में चवालीस फ़ीसद इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि रूस में कोरोना से एक रोज़ में रिकॉर्ड एक हज़ार से ज़ायद अमवात रिपोर्ट हुई, जिसके बाद सदर ने पाबंदियों के साथ एक हफ्ते की तातील का ऐलान कर दिया। सदर व्लादिमीर पुतिन ने तीस अक्टूबर से सात नवंबर तक तनख्वाहों के साथ मुल्क भर में छुट्टियों के अहकामात जारी करते हुए आवाम से एहतियाती तदाबीर के साथ साथ वैक्सीनेशन करवाने पर जोर दिया है। सदर की जानिब से ये अहकामात मुल्क में तेज़ी से कोरोना के फैलाव के पेश नज़र जारी किए गए हैं। सिर्फ बुध के रोज़ चौबीस घंटों में मुल्क भर में वबा से एक हज़ार से ज़ायद अमवात रिपोर्ट हुई, जबकि चौंतीस हज़ार नए केसेस सामने आए हैं। सदर का कहना है कि छुट्टियों का मकसद आवाम की सलामती और सेहत के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। इस दौरान छुट्टियों में तनख्वाह भी दी जाएगी। पुतिन ने आवाम की जानिब से वैक्सीनेशन न करवाने पर ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा है कि कितने ही लोग वैक्सीन लगवाने से इनकार कर रहे हैं, यहाँ तक कि पढ़े लिखे साइंसी डिग्रियाँ रखने वाले और मेरे करीबी दोस्त भी शामिल हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद चौबीस करोड़ चौबीस लाख पच्चीस हज़ार चार सौ ग्यारह तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात उनचास लाख तीस हज़ार सात सौ सत्तानवे हो गई, जबकि इक्कीस करोड़ सत्तानवे लाख तीस हज़ार सात सौ पैंतीस कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.